अइसरामलेकॉम आज के लॉच्शन में हम वैंगे किस्ज़ाइब है कुछ स्वार्ट इसको देखेंगे इससे पहले हमने दो ऊफु द देती स्वार्टिंग के बब इस्फिर स स्वार्टन के wine window तो वो भी आपने जमा करवानी है अलमस पर तो आज हमारा कुछ साट यह भी एक सौर्टिंग अल्कुरिदम है लेकिन यह जो है यह डिवाइड अंकर अप्रोच उसको यूज करता है अध्याइड अंकर के बारे में हमने पिछले एक लेक्षर में देखा था सब्सके इसकी इसकी ऑफर्सकी प्रॉड करके इसकी बटकी को देखेंगे किस तरह से काम करता है उसके बाद कि ये a भाइट आन कांगर अप्रोच को यूज करता है तो इसमें बेसिकली एक हम प्र पॉइंट कर लेते हैं कर लेते हैं वह吗 डिए वह अपनी मरजी से हम स्टार्ट से भी ले सकते हैं एव इसाANS से या है आज मिट्ट में से भी या कहीं से भी आप array में से उसको select कर सकते हो ठीक है तो इसका फिसिकली क्या परपद होता है यह जब इसको algorithm पर इस pivot को लेकर जाता है इसको run किया जाता है तो algorithm run होने के बाद pivot जो है वह अपनी actual position पर आ जाता है और pivot के जो left side पर elements होते हैं वह sorted होते हैं sorted नहीं होते हैं लेकिन वह lesser होते हैं pivot से ठीक है और जो right side पर होते हैं वह greater होते हैं ठीक है यह लिका हुआ है in such a way that elements in the left half are smaller ठीक है pivot के जो left side पर limits होते हैं वह small होते हैं pivot से और जो right side पर होते हैं वह greater होते हैं तो अब भी हम इसको देखेंगे sample करके तो फिर आपको समझाएगी ठीक है तो इसके तीन steps हैं सबसे पहले आप pivot find out करते हैं और array को दो parts में डिवाइड कर लेते हैं दो half में उसके बाद लाइडा लाइडा हाफ जो left half and right half उनको लाइडा से आप पर दुबारा से उनकी लाइडा से partition करते हो पिर इसी तरह यह recursively जो है ना recursive algorithm है डिवाइड and conquer approach को भी यूज करता है और recursive जाता है जब तक end फे single element नहीं आ जाएगा तो यह main जो फंक्शन है इसका वो यह है जो के जिसका नाम क्विक सार्ट है और इसके तीन parameter पास हो रहे है यह नाम है array का L मतलब lowest point और H जो हाइस्ट point मतलब array का zero index को L का नाम दिया गया और जो highest point होगा highest index होगा वो आपका H में आएगा ठीक है तो अगर L होगा lesser than H मतलब zero हमेशा चोटे ही होगा आपके जो length होगी array की उससे तो अगर तो यह condition true है तो क्या करें पार्टिशन वाला function है एक लाज़ा से उसको कॉल करें और इसमें भी परामेटर पास हो रहे है ठीक है और यह वाला function एक value return करेगा जो के फिर आपके Q में save होगी है ठीक है अनिशली जब यह function काल होगा तो यह जो array होगी जिरो उसका starting index होगा और array की जो length होगी वो एच में चाहेगा जो भी length होगी वो एच में आएगी तो पार्टिशन वाला function है एक लएदा से यह वाला यह काल होगा इसमें अब यह basically pivot हमने की है हमने इस example में इस algorithm में जो लास्ट वाला element है एरे का उसको एजब लिया है ठीक है एच हमारा लास्ट इंडेक्स था तो लास्ट इंडेक्स को हमने एजब ले लिया है ठीक है आगे पर यह पूरा algorithm है इसको भी हम जब example करते हैं तो इसके साथ साथ मैं आपको समझाता ठीक है यह example है इस एरे पर हम जो है ना इसको ड्राइडन करके देखते हैं इसकी कंप्लेक्सटी भी देखते हैं अभी पेपर पर मैंने साल किया वह सुमय आपको दिखाता हूं मैंने वीडियो बनाई है बेसिकली मुबाइल के थुरू लेकिन उसका साथ जो है न बहुत ज्यादा बना है तो वह अपलोड नहीं हो सकती इतनी अगर हो भी तो बहुत पर आपको यहां पर पिक्चर्ज के तुरू समझा देता हूं मैं तो इसकी जो बेस्ट केस के लिए और एबरिज केस के लिए कंप्लेक्सटी आएगी वह एन लॉग एन की फाम में आएगी और वर्श केस के लिए एन स्केर आएगी यह भी डिटेल में हम देखते हैं जिए यह वुसे तरह यह जो को प्रूर खालिधम अाई टॉर शुरू और तो यह नहीं मैंजुएज स्टार्ट हो स्टार्ट होगा तो फाड़ खालर उसके बाद इसके अंदर होगा है जब यह तो बेगाल वाफिo lot फॉन्क्षण, काल वही थापने प्र शुख यह तो फ आईस्ट प्वाइंट जो है वो हमने एदा प्रिवट ले लिए अब सपोस्ट करिए एरे है जीरो पे जीरो को एल में सेव कर लिए मतलब लुएस्ट अलिमेंट आपका जीरो है और हैश आपका सेवन है अब है तो मत्लब पीवट आपका जेगा फॉर है सेवन पर कunds सेलिमेंट फौर तो सब गर्वाएंट फॉर ठीक है और हमने एक परेमिटर लिया पी इंडेक्स उसको भी हमने ल की वैल्यू दे जी जाएगी तो ल में किया 0 तो पी इंडेक्स में भी आपका 0 आ जाएगा पी एंड इंडेक्स और एल जो है ना दोनों में 0 है उसके बाद एक लूप लगा हुए है जिसमें आई स्टार्ट हो रहा है जो के स्टार्ट हो रहा है एल से लेके ह-1 तक मतलब 0 से लेके 6 तक चलेगा लूप ठीक है है एच 7 ना तो ह-1 6 तक चलेगा जिसके अंदर कंडिशन लगी है इफके अगर तो यह जो होती है तो क्या करें इस वैप करें और इंडेक्स में माइनस इंक्रिमेंट कर दें ठीक है तो कंडिशन क्या है बिसीकली एफ आफ आई इस्लेस्स और एक्वल टू प्यवट आई काया भी 0 तो एफ आफ आई क्या होगा 7 7 को कंपेर करें पीवट के साथ 7 is less than or equal to pivot false है तो फाल्स होने पर क्या करें आई में दोबारा increment करें और दोबारा condition check करें अब आई की value 0 से 1 हो जाएगी ठीक है अब 1 के लिए check करेगा है 1 दूइसले एकर प्रेगार आधिस को सब्सक्राइब या ओंदेक्स किसाघत तो आई में क्या है ऐ से कि अभी अंडएक्स पे कि अभी आधिके फैन को टू में तो टू के साथ आप करदे रहों तो यह इस टाप में उसने स्वाप की आई यह आई उसी द्रहा से उसने लिखती गई एँ ज़िए पूट आ रहा है और यह इस से इसथे न्द्राइब भी इस तरह से इंपूट आ र है मतलब को सथा एक और तो पी इंडेक्स के दाट लोगा सिम्सफ प्यूंस जीरो पर है तो एक लाट को इद्र लाय टूम्हों के साल उने पर दुस्टछा काम क्या ना पीृंडए करता तो P index यहां पर सब्छाइक, नो P index पर आजएगा, अब दोबरा आई की क्या होजाएगी, तहलो हो जाएगी, पर दोबरा ही के साथ प्यूआ करेगा, था, ai Red Alertif cP which is deze again 5 को compare way 1. 1 is less than 4. true तुरма ट्रुहें पर तुम्हारा स्वाइब करें assault ग्राइब को of index के साथ तो इक में क्या दूद में आए artf index में तक सेमन और रवान को स्वाब कर दें ठीक है seven इतरा आ भया वान इतर आ गया दूसरा काम क्या करना है P index को increment करना है फी इंडेक्स 1 पे था अब 2 पे आ जाएगा ठीक है तो पी इंडेक्स यहां पे 2 पे आ गया अ कि दोबारा इंदेक्स में क्रीमेंट होगा आई के वैले अप क्या हो जाएगी है 3 तो 3 पर क्या है automation को compare करेगा प्रिवट के साथ four के साथ six is less than four false है तो यह दो lines नहीं चलेगी क्योंकि यह इस के अंदर है तो condition false हो गई है दोबहा loop में increment होगा आज में क्या हो जाएगा four four पे क्या है eight eight compare करेगा four के साथ eight is less than four false है फिर increment होगा five पे आएगा five पे क्या है five भी है तो five is less than four false है दोबहाद increment होगा six पे आएगा six पे क्या है three three is less than four यह ट्रू है ठीक है तो ट्रू नहीं पर क्या करें स्वैब करें यह फाई को आई क्या है six है तो यह फाई में क्या है three three को स्वैब कर दे पी आफ इंडेक्स के साथ पी इंडेक्स कहां पर सैवन पर मतलब सैवन को त्री को स्वैब कर दे सैवन इदर आजे थ्री इदर आजे ठीक है तो इस स्टेप में उसने स्वैपिंग कर दी है कि इस टेप पर हाँ सैवन और थ्री था सैवन को इदर ले आया ठीक है तो यह स्वैपिंग हो गई उसके बाद पी इंडेक्स में इंक्रिमेंट कर दे पी इंडेक्स टू पे था अब थ्री पे आ जाएगा ठीक है उसके बाद दोबारा लूप में इंक्रिमेंट होगा लेकिन अब लूप जो हो तर्मिनेट हो जाएगा क्योंकि एच माइनस वन तक चलना है तो हम और लड़ी सिक्स तक पहुंच गे थे ठीक है तो सिक्स तक ही हमने जाना था टर्मिनेशन कंडिशन क्या थी एच माइनस उन मतलब सिक्स तक तक तो लिटाने में की पाद क्या होगा डिटैर मेनिटों के बाद यह थो लाइन जाग ऑगा यह दोन लाइन फाल लूप से बाहर रहा है ठीक है इसमें क्या करना है एफ पी इंडेक्स को स्वाप करना है एफ एच के साथ तो एफ पी इंडेक्स क्या है पी इंडेक्स कहां पे है तरी पे तो एफ पी इंडेक्स में क्या होगा शिक्स को स्वाप करना है एफ एच के साथ एच क्या था तो एफ एच क्या होगा 4 4 4 को 6 को swap कर देना है ठीक है 4 इदर आजाएगा 6 इदर आजाएगा ठीक है यह वली swapping जो है यह loop के termination के बाद होगी after the termination of the loop ठीक है उसके बाद दूसरा काम क्या करना है return करना है index को पी-index को तो पी-index कहां पर थी पर तो थी जो है ना वो रिटर्न कर देगा यह वाला यह वाला जो function पार्टिशन वाला कंप्लीट होने के बाद क्या return करेगा पी-index में जो भी वैली होगी तो हमारे केस में 3 है 3 return होगा return होने के बाद कहां पर आ जाएगा इधर आके क्यों में सेव हो जाएगा क्यों वेडियेबल में ठीक है अब यह इसका मतलब है प्यवर्ट हमारा अपनी अक्च्वल पिजिशन पर आ गया है ठीक है पार्टिशनिंग वाला algorithm complete होने के बाद हमारा जो प् से less है और राइट साइड पर जितने भी elements हैं वो सारे इससे greater है ठीक है तो होना भी ऐसे चाहिए तब यह आपका algorithm ठीक होगा अगर आपके पीवर्ट से right side पर less होंगे elements और राइट साइड पर greater होंगे अब मजीद इसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है ठीक है रिकर्सिवली काल हो रहा है अब यह कोई किसाट वाला function दो दफार रिकर्सिवली काल हो रहा है ठीक है अब थ्री तो अपनी अक्वल पिजिशन पर आ गया मतलब थ्री वह पे जो भी है फोर हमारा जो रहेंगी इन दोनों को अब हमने एलाद एलादा दुबारा से उसी तरह से थारा प्रिसीजर करना है पार्टिशन वाला ठीक है तो यह इस तरह के लिए यह वाला function इस तरह से काल होगा एरे का नाम यह होगा एल स्टार्टिंग वैली उसी तरह से जीरो और कहां तक जाएग तो 3-1 क्या हो जाएगा 2 मतलब Q-1 3-1 तो यह वाली एरे 2 तक चलेगी तो यह जो रिकर्सीव काल हुई है यह वाली एरे वी है और इस वाली लाइन से रिकर्सीव काल जब होगी तो यह वाली एरे होगी वह इस तरह से Q-1 3 था Q में क्या आया था 3 3 प्लस 1 4 4 से लेकर 7 तक जाएगी तो यह वाली एरे काल होगी ठीक है तो इस तरह यह रिकर्सिवली काल होगी होती जाएगी होती जाएगी आपकी एरेज जब तक कि आपके एंड पे सिंगल एलिमेंट नहीं आ जाता ठीक है अब जब यह वाला काल होगा पाटिशनिंग के लिए यह वाला एरे काल हो के लिए फिर दुबारा से लाइधा से ये काल होगा फंक्शन फिर दुबारा एंड तक करता जाएगा ये रिकर्सिवली काल जब तक एंड पर आपका सिंगल एलिमेंट नहीं आ जाता उसके लिए कंडिशन लगी हुए ना इफ लेस लो इज लेस थैन हाई ठीक है तो ये तब तक अंतलब जब तक आपको सिंगल एलिमेंट नहीं आ जाता तब तक ये आपकी तीनों लाइनस चलती जाएंगी पार्टिशनिंगal फंक्शन आटिह काल होता जाएंगा और ये रिकरसीवली काल लाइप जाएंगी जबazed तक हाप लो और हई लो जो हैना वह लसू होंगा हाई से तो इसी तरह यह वाली एरे भी फर्दर डिवाइड होती जाएगी जब तक आपका सिंगल एलिमेंट नहीं आ जाता तो यह परसीजर है इसका विक्सवाइड का तो हमने सिरफ एक पार्टिशन करके दिखा देना कि इस तरह से यह काम करती है बाकी फर्दर वह डिवाइड होती जाती है जब इसकी यह कोटिंग की जाती है किसी भी लैंगवेश बेकिंग है ठीक है यह हमने चिरफ बार्टिशन को फंक्शन जो है यह वाला ऑपर वाला जो फंक्शन था पार्टिशन को वाला एलगोरिजम इसको ड्राइड रॉन एक दफ़ा किया तो प्रिवट अपनी प्रिशन पर आ गया उसके बाद मजीद दो बन गई है अब इसी तरह इस तरह इस तरह से यह दोबारा से पार्टिशनिंग वाला का लोगा फंक्शन इस तरह पर भी फिर दोबारा इनकी जो दो इसा बैड़े बनेंगी उन पर लादा होगा इसके लिए जो दो बनेंगी उनके ले लिए लादा दोनों के लिए काल होगा इसी तरह यह फटर होता जाएगा जब तक एंड़ पर सिंगल एड़ एलिमेंट नहीं आ जाएगा इक है तो यह इस तरह से काम करती है कुईक्सार्ट इसके बाद इसकी कंप्लेक्सटी इसकी पेस्ट के लिए देखते हैं सबसे पहले तो बेस्ट के इसके लिए बस्केस का मतलब है कि हमने एक रगी और यह कुछिए आपकी जो एड़ वाइड हुई है पार्टिशन हो है उसकी दो पार्ट में वह Вोट इकूलि डिवाइड हुई है मतलब आपकी अगर एड़े तो तीन इधर आया है तीन इधर आया है थीक है दोनों इक्विली आया है डिवाइड होने के बाद मतलब आपका जो पीवट हाया वह मिड में आया है उसके बाद इनकी जब फर्देट वीन होगी तो वन वन अलिमेंट आजएगा फिर जब इनकी फर्देट वीन होगी तो वन वन मतलब इक्विली डिवीन हो रही है दोनों सब पहरेज की ठीक है तो उसके लिए हमने इस तरह टरी की फार्म में इसको लिख लिए अगर एन एलिमेंट की आपकी अरे है तो एन बैट वर एन बैट वर दो पार्ट बन फिर इसके फ़र्द दो पार्स बनेंगे अ 1 ड़ा टो की पावर टू एन भाइट व्यूचिविभै भी फॉर्ट बनेंगे इसथा ये चलता जैए गा नोन पीपावर मइं ठीक है औरियूं तक चलता जाएगा जब तक आप सिंधर्ल आलिमन मैं नहीं आजाता थीक है तो उ हमने इस फार्म में लिख दिया है एंड डिवाड़िट वे टू की पावर के इस इकॉल टू वान इसको हमने इस पोस्ट कर लिए इस तरह की एक्जामपल हमने पिछले लेक्चर में भी की ती जिसमें हमने रिकर्सिव अल्गोरिजम को देखा था रिकरेंस रिलेशन की ग्ज बिएश लेक्चte सं अब घरी ठीजिए तो इसके लिए आपके आगे कं एन आएगी ठीक है तो सब के लिए एन आएगी फर्जाती जाएगी यह फुर्दर के तक जाएगी जब इनको अब एड़ करेंगे तो इसकी क्या बनेगी एन के की फार्म में आएगी तो एग्जांपल का रिफरेंस है मैं ने जिसमें आप हमने स्पोस किया था है एन डिवाइड़ बैर टू के इस इक्वल टू बटू यह था जाएगा जब तक एंड पर आपका संगल अलिमेंट नहीं आ जाता तो एन बाए टू के को हमने एक्वल टू बाट लिया है तो जब आपके यह के वैलियों हम इसमें गूट करेंगे एड के साथ तो यह आ जएगा एन लॉग टू एन कि रिए तो यह आपकी eat यह यह या दी बेस्ट केस के लिए बिग और दॉग एंड वैस्ट के लिए ठीक है best case कब होगा जब हमने यह suppose किया है कि आपका जो एरे है वो equally divided हो गई है middle आपका जो pivot आया है वो आपका mid में आया है और आपके दोनों parts equal size के हैं ठीक है तब आपका best case होगा अगर तो इस तरह नहीं होता मतलब equal नहीं आते तो वो आपका average में आ सकता है है कि 나라 के हमने अदेगा था स्टारइड में के आपकी कम्प्लेक्सटी यहीं है न के आपकी यह होगी वो उटोट होगी बलके बिल्कुल वो बिखने होगी के हम देखते हैं अगले इस लाइट में है यह वस्केस के लिए इसका जिसमें वस्केस के लिए यह होना चाहिए कि आपकी जो एरे यह वह असेंडिंग और में होनी चाहिए होनी चाहिए ठीक है टू फोर एट टैन सिक्स्टीन एटीन यह अलड़ी सौटीड है तो इस तरह हमने पीवर्ट सिलेक्ट कर लिया तो जब इस अरे पर आपकी पार्टिशन वाला फंक्शन काल होगा आठीक तो यह तो अलड़ी सौटीड है मतलब इस पीवर्ट के लफ साइट पे ओलर्ड इस अलिमेंट है जो कर लेसर हैं पीवर्ट से सारे तो यह मतलब आपकी बी जब होगी पार्टिशनिक होगी तो आपकी यह इतनी एरे रह जाएगी मतलब एक अलिमेंट काम हो जाएगा वस्य वाला पीवट वाला बाकि आपकी यह सारी एरे रह जाएगी बाकि वाली जिरसुले के 5 तक एस इस जब इसको हम पीवट सेलेक्ट करेंगे तो इससे पिछवाले जितने अब अलिमेंट्स हैं वह भी और ले रिक्रेंस रिकर्सिवली जब तक आपका सिंगल अलिमेंट नहीं आ जाता ठीक है तो इसकी कंप्लेक्सिटी इस तरह से निकलेगी यह स्पोस्ट गोर टोटल एंड साइस की आपकी आरे है ठीक है तो नेक्स्ट आइटरेशन में आपकी एंड माइनस वन दफा वो चलेगी इसी तरह चलती चलती आपकी वन तक जाएगी जब तक आपका सिंगल एलिमेंट नहीं आ जाएगा है ठीक है तो जब इस तरह इस फॉर्म में आपका कंप्लेक्स्टी आए तो उसको हम लिखते हैं एंड इंटू एंड प्लस वन डिवाड़िद बाइट यह हमने क्लास में पुत स् let us too can do तरशा करेंगे तो आपका एंट गयर जो इस अधिकशिंवर्ड राव बचेगा अvit है और कि की और कर दिया कि था हमने को यृ 16 होते है तो नकी स्वर्ड हाइस्ट है तो ईग गोवा फैंक्वा इस की कंप्लेक्स्टी तो एक तो उसके लिए क्या कंडुशन ह है कि आपकी एयरे सॉर्टी रोनी चाहिए और आपका जो व्हक्ति है पार्टिश्णिक होती है वह आपकी सिर्फ एक element काम होता है दूसरी साइट पे लेफ्ट साइट पे पार्टिशनिक ही नहीं होती है अगर आप पीवर्ट आप स्लेक्ट करते हो यह वाला अगर इधर से पीवर्ट से राइट साइट से तो आपका यह वाला element निकल जाएगा बाकि आपकी सारी array बचेगी ठीक है तो आपकी जो वर्ट केस के लिए पार्टिशनिक होती है वह सिर्फ एक साइट पर जाती जाती है दूसरी साइट पर पार्टिशनिक नहीं होती इक्वली डिवियन नहीं हो रही बैसिकली जैसे हमने पिछली वैस्ट केस के लिए देखा क्या आपके दोनों जो पार्टिशनिक का साइ台 होगी नहीं जब इस तरह की आपकी एक। तो नश आएगी इसकी कंपलेक्स्टी जोगे बहुत जयादा होती है किसी जाती गुरुतंग के लिए तरुके है एक हैं तो इसको काम करने के लिए या इंप्रूब करने के लिए हमारे पसे में डौफ एना अंग कर लो है घप अभी हमने क्या यहाँ पर प्राइप वो अगर सपर सब्सक्राइब News , इस कर आए सब कहा आफ कि थurniture किते है कि तो पिर आफ़ सब्सक्राइब। तो करते हैं तो फिर भी यह जाना था फिर किंता है यह वडिमेंट निकल जाना था बाकी बज़ जानी थी यह वाला स्लेक्ट जाना था पीवट बाकी यह बज़ जानी थी ठीक है वह आपकी राइट साइड पे ट्री बन जाना था इस तरह से यह लेफ्ट साइड पर बना है वह आपका राइट साइड पर बन जाना था तो दोनों के इसमें आपका एंड स्केर ही आन से पंग की में मिलक्ण में आएगी कम्पलेक्स तें सब्सक्राइब वाला कोई लेते हो पिवट ओर दूसरा मैंथ говорит क्या है इसका कि आpelेंडमनी कोई जोट जोट करलो अंशिए मेंसे रैंडमनी कोई कोई कए लेचा य हैं मगों का उस case में chance है कि आपकी कुछ case sometimes n-scale में भी आ सकती है some case में आपकी n-log n की form में आ सकती है ठीक है अगर तो random उसने select किया है zero वाला या end वाला element तो फिर आपकी n-scale आएगी अगर इन में से कहीं पर उसने किया है तो फिर आपकी mid में से या इदर उदर से कहीं किया है मतलब first वाला और last वाला नहीं किया तो फिर आपकी n-log n की form में आएगी ठीक है तो summary इसकी यह है कि best और average case के लिए n-log n है और worst case के लिए n-scale rights की complexity ठीक है तो इसको हम improve कर सकते हैं किस तरह से दो method है एक तो आप middle element ले लो आएजा pivot और दूसरा randomly आप कोई भी ले सकते हो element ठीक है तो यह आज का lecture था इसको आप लोग देखना पढ़ना तो लेकिन इस से पहले आपको पढ़ना पढ़ेगा अगर आपने यह वाली चीज़ आपको नहीं समझाई पता तो इसके लिए आपको पिछले लेक्टर पढ़ना पढ़ेगा जिसमें मैंने रिकर्सिव रिकरेंस रिलेशन के बारे में बताया होगा है ठीक है तो अगर फिर भी नहीं समझाती तो आप इमेल के तुरू क्वेस्टन नहीं आया वैसे तो पता नहीं आप लोग पढ़ रहे हो के नहीं तो इसको पूर आप लोग बाकी भी जो लेक्टर पहले अप्लोड है उनको भी देखो अगर को क्वेस्टन है तो मुझे से पूछ लेना आप इमेल से ठीक है ओके अलहाफीज